साथियों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूँ अहमदाबाद से चेतना अग्रवाल। कविताएँ लिखती हूँ। रक्तदान हो, पर्यावरण हो, देश के लिए, देश के हित में चेतना जगाने वाली कविताएँ लिखती रहती हूँ। और मेरा सौभाग्य है कि आज मैं आपसे रूबरू हो रही हूँ और मैं लेकर आई हूँ कविता पर्यावरण बचाओ। तापमान पृथ्वी का प्रतिदिन बढ़ रहा, संतुलन ऋतुओं का देखो बिगड़ रहा। गुहार अब प्रकृति ने लगाई है, पर्यावरण बचाओ मानवता की दुहाई है। सब मिलकर पर्यावरण को बचाएँ, चलो तुम्हें दो चार उपाय बताएँ। अपने घर कचरे के दो पात्र ले आएँ, सूखा गीला कचरा अलग अलग कराएँ। प्लास्टिक की वस्तुएँ जो व्यर्थ हो जाएँ, दोबारा प्रयुक्त कर अपने काम में लाएँ। सब्जियों के छिलकों से खाद बनाएँ। बगिया और आँगन को फूलों से महकाएँ। घर से घर बाजार शॉपिंग को जाएँ, कपड़े का थैला भला कैसे भूल जाएँ। प्लास्टिक थैली की कर दो तुम कतरन, भरो प्लास्टिक बोतलों में दूर हो उलझन। प्लास्टिक के मलबे का हो सही उपयोग, प्लास्टिक की इको ब्रिक का करें प्रयोग। इको ब्रिक संस्थाओं में ज़रूर पहुंचानी है, दीवारें व सड़क देश की मजबूत बनानी है। प्लास्टिक कचरा न रहे कहीं भरा, नदियों का हर किनारा हो हरा भरा। प्लास्टिक का साथियों करो बहिष्कार, ये तो है जहरीले, ये तो है जहरीले रसायनों का भंडार। आओ उठाएँ हम मिलकर जिम्मेदारी, पर्यावरण बचाने की अब बारी हमारी, पर्यावरण बचाने की अब बारी हमारी। तो साथियों ख्याल रखिएगा, पर्यावरण को हम बचाएंगे, ज़रूर बचाएंगे। शुक्रिया।